हेलो दोस्तों, welcome to my new video. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं CBC के बारे में, यानी कि complete blood count जो रिपोर्ट होता है उसके बारे में हम बात करने वाले हैं। देखिए, आप कभी ना कभी हॉस्पिटल में गए हो तो कोई भी डॉक्टर सबसे पहले आपको CBC report करवाने के लिए कहता है, लेकिन ये CBC report में क्या होता है, हम कैसे खुद से हम पढ़ सकते हैं, उसकी कौन कौन सी नॉर्मल वैल्यू होती है और अब हम कोई भी डॉक्टर CBC क्यों करवाता है, वो हम सब इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो आप इस वीडियो को पूरा देखें। तो चलिए वीडियो को शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि कोई भी डॉक्टर CBC करवाता क्यों है, CBC का जो मेन इम्पोर्टेंस क्या होती है CBC की, तो उसके बारे में हम बात करते हैं। तो CBC जो रिपोर्ट होता है वो हर एक डिजीज़ के लिए कॉमन होता है CBC। और कौन कौन सी ऐसी कंडीशन होती है जिसमें हम CBC करवाते हैं। देखिए, किसी भी टाइप के हमारी बॉडी के अंदर कोई भी टाइप का इन्फेक्शन हो गया तो हम CBC कोई भी डॉक्टर करवाएगा। इसके बाद इन्फ्लामेशन है, किसी भी बॉडी में अंदर या बाहर इन्फ्लामेशन है, एनीमिया लाइक कंडीशन है, ओके, कैंसर हो गया, एबनॉर्मल ब्लीडिंग हमारी बॉडी में से हो रही है, या फिर कोई सी भी हम रेगुलर एग्जामिनेशन करवाने जा रहे हैं तो कोई भी सबसे पहले हमें CBC करवाने के लिए कहता है। ओके, तो इसके अलावा कौन कौन से ऐसे सिम्टम्स हमारी बॉडी में देखने को मिलते हैं जिसकी वजह से हमें खुद से CBC करवाना चाहिए। ओके, तो देखिए, सबसे पहले आपको थकान लगती हो या फिर बुखार हो, एबनॉर्मल कंडीशन आपको अगर अपनी बॉडी में दिखाई दे तो सबसे पहले कोई भी रिपोर्ट, सबसे दूसरे रिपोर्ट करवाने से पहले हमें CBC करवाना चाहिए। ओके, तो ये थे मेन जो इम्पोर्टेंस होती है CBC के, वो हमने देख ली। ओके, तो अब हम बात करते हैं कि CBC report में कौन कौन से पॉइंट होते हैं जो हम CBC report में देखते हैं। तो सबसे पहले हो गया हीमेटोक्रिट वैल्यू, उसके बाद हीमोग्लोबिन देखते हैं, इसके बाद RBC जो होता है हमारे मेन जो ब्लड के अंदर सेल्स होते हैं वो RBC देखते हैं, इसके बाद वाइट ब्लड सेल्स देखते हैं और उसके बाद प्लेटलेट देखते हैं। तो दोस्तों ये थे कुछ कंपोनेंट्स ऑफ CBC और इस कंपोनेंट्स के बारे में हम आगे वन बाय वन इस वीडियो में बात करते हैं और कब इसकी नॉर्मल वैल्यू होती है और कब इसकी जो नॉर्मल वैल्यू से आगे बढ़ जाता है तो हमें कौन कौन सी बॉडी के अंदर खतरा होता है, या फिर कब जो वैल्यू होती है वो डिक्रीज़ हो जाती है या फिर कम हो जाती है तो हमें कौन कौन से खतरा होते हैं, इसके बारे में हम इस वीडियो में बात आगे करते हैं। ओके, तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं RBC की। तो RBC होता है जिसे हम रेड ब्लड सेल्स भी कहा जाता है। तो रेड ब्लड सेल्स की जो वैल्यू होती है हमारी बॉडी के अंदर या फिर हमारे ब्लड के अंदर जो RBC की वैल्यू होती है वो नॉर्मल कितने होते हैं हमारी बॉडी में, वो होते हैं 4.5 टू 5.9 क्यूबिक पर mm के हमारी जो नॉर्मल वैल्यू है RBC की वो होती है। और जो न्यूबॉर्न बेबी होता है उसमें क्या होता है 5.5 टू 6 होता है। और चिल्ड्रन में क्या होता है 4.6 टू 4.8 होता है। ओके, तो ये थी कुछ RBC की नॉर्मल वैल्यू। इंक्रीज होने वाली कंडीशन कौन कौन सी होती है, जो पेशेंट स्मोकिंग कर रहा है तो उसमें RBC बढ़ रहा होगा, इसके बाद लंग डिजीज़ होगा इसमें बढ़ता है, किडनी डिजीज़ में बढ़ता है, और या फिर कैंसर हो तो उसमें बढ़ जाता है। और इसके साथ साथ अगर हम हाई एटीट्यूड पर रहते हैं, यानी कि पहाड़ों पर जो रहने वाले लोग होते हैं उसमें आरबीसी की जो वैल्यू होती है वो इंक्रीज़ होने को देखने को मिलते हैं। क्योंकि ऐसी कंडीशन में क्या होता है, हमारी बॉडी के अंदर ऑक्सीजन की कमी पड़ती है, तो ऑक्सीजन की कमी की वजह से हमें ज़्यादा से ज़्यादा ऑक्सीजन को ट्रांसफ़र करने के लिए आरबीसी चाहिए, क्योंकि आरबीसी में होता है हीमोग्लोबिन। इसके लिए जो हमारी बॉडी होती है वो आरबीसी का ज़्यादा से ज़्यादा फॉर्मेशन करती है। इसके बाद हम देख ऐसी कौन कौन सी कंडीशन है जिसमें जो आरबीसी की वैल्यू होती है वो डिक्रीज़ होने को देखने को मिलते हैं। तो एनीमिया हो गया। देखिए एनीमिया क्या कहते हैं, एनीमिया में हीमोग्लोबिन और आरबीसी दोनों डिक्रीज़ हो जाते हैं या फिर कम हो जाते हैं। इसके बाद विटामिन B12 deficiency है, अगर हमारे शरीर में विटामिन B12 की कमी होती है तो हमारे शरीर के अंदर आरबीसी कम होते हैं। इसके बाद हो गया प्रेगनेंसी हो गया या फिर ल्यूकेमिया हो गया। प्रेगनेंसी में क्यों होता है, क्योंकि हमारी बॉडी में जो हमारा ब्लड होता है वो हमारे फीटस में भी जा रहा होता है, तो इसकी वजह से क्या होता है उसको जो न्यूट्रिशन सपोर्ट के लिए आरबीसी कम पड़ते हैं। तो ये थी कुछ आरबीसी की वैल्यू जिसमें नॉर्मल वैल्यू हमने देख ली। इसके बाद हमने देखी ऐसी कौन कौन सी कंडीशन हो जिसमें आरबीसी इंक्रीज़ हो जाते हैं या फिर डिक्रीज़ हो जाते हैं। तो हम इससे पता लगा सकते हैं कि आरबीसी में कौन कौन सी हमारी बॉडी के अंदर जो कंडीशन होती है जिसकी वजह से हम आरबीसी का पता लगा सकते हैं। तो अब हम बात करते हैं हेमाटोक्रिट वैल्यू की। तो हेमाटोक्रिट वैल्यू यानी कि क्या होता है, एक आरबीसी के ही होता है, लेकिन हेमाटोक्रिट में क्या होता है कि एक इस हमारे ब्लड का जो कंपोनेंट्स होता है उसमें ब्लड सेल्स होता है और प्लाज्मा होता है। ओके, तो प्लाज्मा होता है वो जो कसनली होती है उसमें ऊपर की तरफ होगा, और जो आरबीसीज होते हैं, मेन जो आरबीसीज होते हैं वो कसनली के नीचे की तरफ हो गए। तो जो आरबीसी का जो परसेंटेज होते हैं वो नॉर्मल हेमाटोक्रिट वैल्यू कितनी होती है, एक जो पूरी कसनली होती है उसमें नॉर्मल वैल्यू होती है 38% हमारे आरबीसी नॉर्मल होते हैं। तो ये थे हमारे हेमाटोक्रिट वैल्यू। ओके, तो अब हम बात करते हैं हीमोग्लोबिन के बारे में। तो हीमोग्लोबिन क्या होता है, देखिए हीमोग्लोबिन का मेन जो इंपॉर्टेंस होती है हमारी बॉडी के अंदर वो होता है, वो हमारी बॉडी में ऑक्सीजन को ट्रांसफ़र करने में मेनली उसका हेल्प रहती है। अगर हमारी बॉडी के अंदर हीमोग्लोबिन नहीं होगा तो वो हमारी बॉडी में से प्रॉपर तरीके से ऑक्सीजन ट्रांसफ़र नहीं कर पाएगा। तो हमारी बॉडी में हीमोग्लोबिन की नॉर्मल वैल्यू कितनी होती है, वो होती है 13 से 18 ग्राम होती है। ओके, और न्यूबॉर्न में कितनी होती है, 17 से 19 ग्राम, और चिल्ड्रन में 16 से 17 ग्राम होती है। अगर हमारी बॉडी के अंदर हीमोग्लोबिन कम है तो हमें एनीमिया होने का चांसेस बढ़ जाता है। और हीमोग्लोबिन इंक्रीज कब होता है, तो हमने आगे बात की थी कि हम अगर हाई एटीट्यूड पर रहते हैं या फिर स्मोकिंग वाला जो पेशेंट होता है उसमें हीमोग्लोबिन ज़्यादा देखने को मिलता है। तो ये हो गया हीमोग्लोबिन। तो अब हम बात करते हैं MCV के बारे में। तो MCV यानी कि क्या होता है, मीन कॉर्पस्कुलर वॉल्यूम होता है। तो मीन कॉर्पस्कुलर वॉल्यूम में हम क्या देखते हैं, हम RBC की साइज और शेप देखते हैं। ओके, तो अगर मैक्रोसाइटिक यानी कि RBC अपनी नॉर्मल शेप से ज़्यादा बड़ा है तो विटामिन B12 deficiency हो सकती है। और अगर जो RBC होता है वो हमारे नॉर्मल शेप से छोटा होगा तो हमें थैलेसीमिया होने का चांसेस हो सकता है। ओके, तो हम MCV से क्या पता लगा सकते हैं, RBC की साइज़ पता लगा सकते हैं। तो अब हम बात करते हैं WBC के बारे में। तो WBC जो सेल्स होते हैं वो इम्पोर्टेंस रोल प्ले करते हैं किसी भी टाइप के इन्फेक्शन को डिटेक्ट करने के लिए। तो अगर हमारी बॉडी के अंदर किसी भी टाइप का इन्फेक्शन रहा है तो WBC के ऊपर से हमें पता चलता है कि हमारी बॉडी के अंदर कितना इन्फेक्शन फैल चुका है। तो जो WBC होती है उसकी नॉर्मल वैल्यू क्या होती है, 4000 से 11,000 होती है। ओके, तो अगर जो इसमें कौन कौन सी ऐसी कंडीशन होती है जिसमें WBC की वैल्यू इंक्रीज होती है और कौन सी ऐसी वैल्यूज़ होती है जिसमें जो कौन सी ऐसी कंडीशन होती है जिसमें WBC की वैल्यू जो है वो डिक्रीज होने को देखने को मिलती है, तो ये हम इसके बारे में बात करते हैं। तो इंक्रीज वाली कौन कौन सी कंडीशन है या फिर इन्फेक्शन है। अगर हमारी बॉडी के अंदर इन्फेक्शन लग चुका है तो WBC increase होगा, क्योंकि किसी भी बाहर फॉरेन पार्टिकल हमारी बॉडी के अंदर आ चुके हैं तो उसको फाइट करने के लिए हमारी इम्यूनिटी WBC या फिर WBC का जो टी लिम्फोसाइट और बी लिम्फोसाइट में से WBC increase करने को मिलती है, क्योंकि हमारी बॉडी के अंदर किसी भी इन्फेक्शन की वजह से इन्फेक्शन लगा है तो हमारी बॉडी WBC ज़्यादा से ज़्यादा प्रोड्यूस करती है। तो यह मेन इन्फेक्शन को डिटेक्ट करने के लिए हमारे WBC main काम आता है। इसके बाद अगर इन्फ्लेमेशन वाली कंडीशन है तो उसमें भी WBC increase हो गए। इसके बाद इमोशनल स्ट्रेस में है तो उसमें भी WBC increase होने को देखने को मिलते हैं। रूमेटॉइड आर्थराइटिस हो गया या फिर किडनी फेलियर हो गया। तो ऐसी कौन सी ऐसी कंडीशन है जिसमें जो WBC होता है वो इंक्रीज होता है, और ऐसी कौन सी कंडीशन है जिसमें WBC decrease हो जाते हैं, तो पहला हो गया कीमोथेरापी और दूसरा हो गया एप्लास्टिक एनीमिया। ओके, तो ये था WBC। तो अब हम बात करते हैं जो WBC होता है वो इन 5 सेल से बना हुआ होता है। एक होता है न्यूट्रोफिल्स, दूसरा होता है लिम्फोसाइट, दूसरा होता है मोनोसाइट, चौथा होता है इओसिनोफिल्स और पांचवा होता है बेसोफिल्स। जो न्यूट्रोफिल्स की बात करते हैं तो WBC का मेनली 70% जो भाग होता है WBC का वो कवर करता है न्यूट्रोफिल्स। अगर न्यूट्रोफिल्स कब इंक्रीज होता है, अगर हमारी बॉडी के अंदर बैक्टीरियल इन्फेक्शन लग चुका है तो वहाँ पर हमें न्यूट्रोफिलिया देखने को मिलेगा। न्यूट्रोफिलिया यानी कि न्यूट्रोफिल्स की जो वैल्यू होती है 70%, उसके उस 70% से ज़्यादा बढ़ जाता है। तो न्यूट्रोफिल्स इंक्रीज कब होता है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन में। और न्यूट्रोफिल्स डिक्रीज कब होता है, अगर वायरल इन्फेक्शन या फिर बैक्टीरियल इन्फेक्शन से अलावा कोई भी टाइप का इन्फेक्शन हमारी बॉडी के अंदर है तो न्यूट्रोफिल्स कम देखने को मिलते हैं। इसके बाद आता है लिम्फोसाइट। तो लिम्फोसाइट कब इंक्रीज होता है, अगर बॉडी में एक्यूट इन्फेक्शन है तो वहाँ पर जो लिम्फोसाइट होता है वो इंक्रीज हो जाता है। और इसके बाद आता है मोनोसाइट। मोनोसाइट कब इंक्रीज होता है, अगर क्रोनिक इन्फेक्शन है तो वहाँ पर मोनोसाइट इंक्रीज होता है। और अब हम बात करते हैं इओसिनोफिल्स की। तो अगर हमारी बॉडी के अंदर एलर्जी है, किसी भी टाइप की एलर्जी हमारी बॉडी के अंदर एलर्जी है तो वहाँ पर इओसिनोफिल्स जो है वो इंक्रीज हो जाता है। तो ये थे कुछ WBC। अब हम बात करते हैं प्लेटलेट के बारे में। तो प्लेटलेट जो होता है वो हमारी बॉडी का सबसे छोटा सेल्स होता है और जो प्लेटलेट होता है उसका मेन काम होता है हमारी ब्लड कोगुलेशन में। अगर हमें किसी भी टाइप की इंजरी हुई है और वहाँ से ब्लड निकल रहा है तो ब्लड को जमाने के लिए जो सेल्स मेन काम आता है उसका नाम होता है प्लेटलेट। अब हम बात करते हैं प्लेटलेट की नॉर्मल वैल्यू के बारे में। तो हमारी बॉडी के हमारी बॉडी में प्लेटलेट की नॉर्मल वैल्यू होती है 1-1.5 लाख से 4 लाख के आसपास हमारी प्लेटलेट की नॉर्मल वैल्यू होती है। और ये जो वैल्यू होती है वो कौन कौन सी कंडीशन में इंक्रीज हो जाती है, तो ब्लीडिंग की कंडीशन में प्लेटलेट इंक्रीज हो गए क्योंकि ब्लड कोगुलेशन के लिए वहाँ पर मेन रोल होगा उसका। इसके बाद आयरन डेफिशिएंसी में और इसके बाद कैंसर में, इन तीन कंडीशनों में जो है प्लेटलेट इंक्रीज होता है। और डिक्रीज कब होता है, वायरल इन्फेक्शन हो गया या प्लास्टिक एनीमिया हो गया या फिर विटामिन डेफिशिएंसी हो गया, तो इसमें प्लेटलेट डिक्रीज होते हैं। तो दोस्तों ये थे हमारे CBC। तो ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और आगे ऐसे मेडिकल नॉलेज से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।